हेलो दोस्तों, आप सबका Test Bench में फिर से स्वागत है। आज हम Padma अवॉर्ड की बात करेंगे। आपको पता है कि Padma अवॉर्ड तीन कैटेगरी में दिए जाते हैं, पद्म विभूषण, Padma Bhushan और पद्मश्री। इस बार जो दिए गए हैं वो 128 व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है, जिसमें से चार जो हैं वो Padma vibhushan दिए गए हैं और सत्रह Padma Bhushan दिए गए हैं। हम जो जिस चर्चा करने जा रहे हैं वो Padma Bhushan के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं कि दो हज़ार 2022 में किस किस को Padma Bhushan दिया गया है। Padma Bhushan की बात करेंगे तो सबसे पहले हमारे पास है, जो पहले हैं वो है गुलाम नबी आज़ाद, और गुलाम नबी आज़ाद को दिया गया है। इनको पब्लिक अफेयर के क्षेत्र में दिया गया है। गुलाम नबी आज़ाद जो हैं वो कांग्रेस से इनका रिलेशन रहा है, कांग्रेस पार्टी से इनका संबंध रहा है और ये कांग्रेस पार्टी में लंबे समय तक रहे हैं। यहाँ तक कि गुलाम नबी आज़ाद जो हैं वो, वो जो है गुलाम नबी आज़ाद जो हैं ये कश् जे के जम्मू कश्मीर के सीएम भी रह चुके हैं, सीएम भी रहे हैं और ये एक पॉलिटिशियंस हैं और नेशनल कांग्रेस से है इनका ताल्लुक। और दूसरी बात यह है कि ये लीडर ऑफ अपोजिशन भी राज्यसभा से रहे हैं। आइए अगले की नेक्स्ट की तरफ चलते हैं और विक्टर बनर्जी जो हैं इनको आर्ट के क्षेत्र में दिया गया है। विक्टर बनर्जी को आर्ट के क्षेत्र में ये अवार्ड दिए गए हैं। इनको अगर हम देखें कि इनको और कौन-कौन से अवार्ड मिले हैं तो आप देख सकते हैं कि इन्हें थ्री टाइम्स जो है वो national award winning versatile actor renowned for his work in Hindi, English and Bengali cinema. ये एक्टर है, ये वेस्ट बंगाल के हैं और इन्हें भी Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। आइए हम अगले की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि अगले नेक्स्ट कौन है। नेक्स्ट है गुरमीत भावा। गुरमीत भावा के बारे में क्या, गुरमीत भावा जो हैं वो एक सिंगर हैं। क्या है ये? सिंगर हैं और ये फोक सिंगर हैं। ये जो हैं ये फोक सिंगर हैं और ये पहली महिला फीमेल सिंगर हैं जिन्होंने दूरदर्शन, दूरदर्शन पे जो है इनका पहला सिंगिंग हुआ था। She was the first female singer Indian public service broadcast Doordarshan पे इनका प्रसारण किया गया था। आइए आगे चलते हैं और आगे और भी देखते हैं। उसके बाद अगले आते हैं हमारे पास जो है वो है बुद्धा देव। बुद्धा देव जो है वो इनका भी संबंध जो है वो पब्लिक अफेयर है और पब्लिक अफेयर के क्षेत्र में ही इन्हें पद्म, इन्हें भी Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। Padma Bhushan से इन्हें भी सम्मानित किया गया है। आप याद कैसे रखेंगे? आपको याद रखने के लिए उन आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से स्टेट से कौन है और किसे मिला है। तो अभी तक हमने जो पढ़ा, आपने देखा कि उनके बारे में जो डिटेल दिए गए हैं उनसे उनके बारे में पता चलता है। आइए अगले नेक्स्ट की तरफ चलते हैं और मैंने इसमें पिक्चर भी लगाए हैं ताकि आपको कोई भी एग्ज़ाम में दिक्कत ना हो और आप पिक्चर से समझ जाएं कि ये कौन से स्टेट से हैं और इन्हें कौन से अवार्ड दिए गए हैं। आइए हम अगले अवार्ड की तरफ चलते हैं। ये इनका जो संबंध है, इनका संबंध जो रहा है वो कम्युनिस्ट पार्टी से रहा है। ये कम्युनिस्ट पार्टी के रहे हैं। ये बंगाल के सीएम सेवेंथ नंबर के सीएम भी रहे हैं। अगले की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट में देखेंगे तो नेक्स्ट में हमारे पास है नटराज, नटराजन चंद्रशेखरन। इनको ट्रेड एंड इंडस्ट्री के लिए दिया गया है। Padma Vibhushan से इन्हें भी सम्मानित किया गया है। ये जो हैं वो सीनियर बिजनेस लीडर हैं और दूसरी बात यह है कि इनका सब, इनका संबंध जो है चेयरमैन ऑफ टाटा सन है। तो इन्हें भी 2022 में Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। आइए हम अगले की तरफ चलते हैं और अगले हमारे पास, पास जो है वो Krishna Ella and S M T Suchitra Ela, इनको भी ट्रेड एंड इंडस्ट्री के क्षेत्र में मिला है। ट्रेड एंड इंडस्ट्री के क्षेत्र में तीन, टोटल तीन व्यक्तियों को मिला है जो Padma Bhushan मिला है, वो तीन व्यक्तियों को मिला है और इन, इन दोनों को भी दिया गया है। ये दोनों क्या है ये देख लें आप। फाउंडर ऑफ जो है, फाउंडर ऑफ भारत बायोटेक के हैं और भारत बायोटेक अभी चर्चा का विषय रहा है। भारत बायोटेक में हमारे यहाँ पर कई, हमारे यहाँ पर जो कोवैक्सीन बना है वो भारत बायोटेक में ही बना है। इंडोजीनियस कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन को यहीं बनाया गया है। इसे भी Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। ये दोनों को ही एक साथ जो है Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। अगले जो है हमारे नेक्स्ट, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास है वो है माधुर जैफरी। इनको अदर के लिए मिला है। माधुर जैफरी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये क्या है। तो ये, ये जो है फूड जर्नलिस्ट हैं। Credit for the taking India cuisine to the world. इनका संबंध यूएस से है और ये यूएस की हैं और इनको भी Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। आपको इसमें यह भी देखना होगा कि Padma Bhushan जो हैं वो कितने विदेशी नागरिक को भी दिए गए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना होगा। आइए अगले की तरफ चलते हैं और ये देखते हैं कि अगला अवार्ड किसको दिया गया है। तो अगला अवार्ड जो है वो है देवेंद्र झंझारिया। देवेंद्र झंझारिया ऐसे ऐसे स्पोर्ट पर्सन हैं, इन्हें जो है दो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। ये इनका भी जैवलिन थ्रू है, इनका भी जैवलिन थ्रू है और <clears throat> पैरा ओलंपिक जो है ये करते हैं और इन्होंने तीन मेडल पैरा ओलंपिक में तीन मेडल जीते हैं, ये भी इन्होंने इतिहास रच दिया है और इस इनका जो संबंध है वो राजस्थान से है। आइए अगले नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। राशिद खान, राशिद खान आर्ट्स के लिए मिला है। राशिद खान को भी Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। राशिद खान जो है वो ये एक तरीके का जो है वो सिंगरी है और इनका संबंध जो है वो उत्तर प्रदेश से है। हिंदुस्तानी क्लासिकल के लिए फेमस है, ये रामपुर से हैं और इन्हें भी आर्ट के क्षेत्र में Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। आइए हम नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं राजीव महर्षि, इनको सिविल सर्विस के क्षेत्र में दिया गया है Padma Bhushan 2022 और इनका जो है ये फॉर्मर इंडिया के सीएजी भी रह चुके हैं। आप हमें ये बताएंगे कि ये कौन से नंबर के सीएजी रहे हैं। इनका भी संबंध जो है वो राजस्थान से रहा है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगले पॉइंट की तरफ देखते हैं। सत्य नडेला, सत्यनारायण नडेला, इनको ट्रेड एंड इंडस्ट्री के क्षेत्र में मिला है और ये कोई परिचय का मोहताज नहीं, आपको भी पता है कि इनके बारे में आप अच्छे से जानते हैं। इनके फेस को देख लें, मैंने फ़ोटो पिक्चर का इस्तेमाल इसीलिए किया है ताकि ताकि आपको इसकी पहचान रहे। Padma Bhushan 2022 सत्य नडेला को भी दिया गया है। ये Indo American global technology leader हैं, सीईओ ऑफ माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं ये, और इनको भी ट्रेड एंड इंडस्ट्री के क्षेत्र में दिया गया है इनको। आइए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। श्री ये साहब जो है पिचाई साहब है, सुंदर राजन पिचाई, इनको भी कौन नहीं जानता। तो ये है Padma Bhushan 2022 और इंडो अमेरिकन है, ये भी ग्लोबल टेक्नोलॉजी लीडर है, CEO of the Google and Alphabet, trade and industry, US से इनका भी संबंध है। आइए अगले की तरफ चलते हैं और देखते हैं। अब जो है नेक्स्ट जो है हमारे पास वो सीरस पूनावाला। सीरस पूनावाला का नाम चर्चा में इसलिए रहा है क्योंकि जो कोवैक्सीन है, कोविडशील्ड है, कोविडशील्ड का जो मैन्युफैक्चरिंग जो हुआ है वो यहीं पे हुआ है और इन्हें भी Padma Bhushan 2022 से सम्मानित किया गया है। आइए एक बार देख लेते हैं। तो <clears throat> founder of world largest vaccine manufacture Serum Institute के जो जो ऑनर हैं अभी वो यही हैं, which play is the crucial role in the Covid trade and industry के क्षेत्र में इन्हें भी सम्मानित किया गया है Padma Bhushan से। आइए नेक्स्ट चलते हैं संजय राजाराम। संजय राजाराम के मृत्यु उपरांत जो है साइंस एंड इंजीनियरिंग के क्षेत्र में दिया गया है। संजय राजाराम Padma Bhushan 2020 और इनका संबंध साइंस से रहा है। विट साइंटिस्ट थे ये। Develop 488 high yield disease resistant wheat variety now grown in 50 countries और इनका जो संबंध रहा है वो मैक्सिको से रहा है। तो इन्हें भी जो है Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। आइए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट में देख लेते हैं। तो नेक्स्ट जो है वो है प्रतिभा राय। प्रतिभा राय को लिटरेचर एंड एजुकेशन के क्षेत्र में दिया गया है और प्रतिभा राय जो है Padma Bhushan 2022 से इन्हें भी सम्मानित किया गया है। इंटरनेशनली एक्लेम्ड उड़िया ऑथर हैं, popularly known as the queen of the Odia literature के नाम से जाना जाता है। इनका संबंध उड़ीसा से है और इनको लिटरेचर एंड एजुकेशन के क्षेत्र में दिया गया है। आइए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्वामी सचिनानंद, इनको भी लिटरेचर एंड एजुकेशन के क्षेत्र में ही दिया गया है। स्वामी सचिनानंद Padma Vibhushan 2022 से इन्हें भी सम्मानित किया गया है। ये फिलोसोफर हैं, राइटर है एंड सोशल रिफॉर्मर हैं। Known for his work in the disaster relief. इनका संबंध गुजरात से है। आइए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। वशिष्ठ त्रिपाठी, इनको भी लिटरेचर एंड एजुकेशन के क्षेत्र में दिया गया है। इन्हें भी Padma Bhushan 2022 से सम्मानित किया गया है। ये स्कॉलर हैं और ये इनका संबंध जो है वो उत्तर प्रदेश से है। मैंने पिक्चर लगाने का मेरा जो तात्पर्य ये था कि इससे आपको पिक्चर की वजह से आप इसे याद रख पाएंगे और इन्हें अच्छे।